कि नमस्कार साथियों डॉक्टर उमंखना हुव्यों पहते क्लिनिक के इस प्रोग्राम में एक बार फिर आपका स्वागत है साथियों आज हम बात करेंगे आपके 100% खुब्सूरत होने में कमी डालने वाले एक बहुत बड़े विशयपाद हम लोग अपने स्किन की केर करते हैं इसकिन को खुब्सूरत बनाने कोशिश करते हैं चेरे पर तमाम कोस्मेटिक्स लगाते हैं लेकिन कहीं कहीं पर मत खा जाते हैं कि गुलावी होट पर तमाम बॉलीवूट में लेकिनों कावलीवूट में बातें लेकिन आज हम आपको बताएंगे होममि पैथी में खुब्स Chu खुब्स कालां lesi दवाएं यहाँ वो दवाएं हैं जो आपके होटों को गुलाबी बना देंगे आपके होट जो काले पड़ गए हैं उसको यहाँ बिल्कुल अपने नेचुरल फार्म में ले आएंगे सबसे पहले साथियों जान लेते हैं कि अखिर होटों का मिकैनिजम क्या होता है कैसे होट गुलाबी या काले होते हैं यह जो अपने होट होते हैं इस पे एक सबसे उपर बड़ी पतली एक cellular layer होती है जो की transparent layer होती है यहाँ layer ही आपके होटों पे चमक लाती है जब किसी भी कारणों से चाहे वो UV radiation का कारण हो चाहे वो smoking का का कारण हो चाहे कोई health कारण हो चाहे अनीमिया का कारण हो कोई भी कारण से जब इस cellular layer के नीचे जो blood vessels होती है उनके blood flow में कमी आ जाती है तो आपका होट गुलाबी यानि pinkish tone ना देखे darkish tone देने लगते हैं और आप उसको lipstick और तमाम चीजों से चुपाते चुपाते परिशान हो जाती है और lipstick एक खराब brand की lipstick खास तोर से सस्ते brands होते हैं इनकी lipstick या महेंगे भी कोई भी हो lipstick तो lipstick है और जो प्राक्रतिक खुपसूर्ती है वो खुपसूर्ती तो खुपसूर्ती है तो यहां सब भी रुक्सार करते हैं आप लोग अपना इन होटों को गुलाबी करने के लिए तमाम चीजों का इस्तमाल करती है अब तो paint भी आ गहा है तो पूरा होट पे paint करा जाता है जोकि पहले राम लीला में कलाकार paint करते थे अब वो एक समाने जीवन में हमारे आपके घर की महिलाएं अपने ओट paint कर रही है अपना अपना मत है लेकिन मैं इसको थोड़ा दो भाग पूर मानता हूँ मैं थोड़े पुराने विचारों का व्यक्ति हूँ जित्ता कुद्रस से हो जाए जित्ता होमियोपेटी से हो जा होट जो है वो गुलाबी होने का मेकैनिजम क्या है अब बात कर लेते हैं इनके काड़नों की तमाम कारण है जिसमें सबसे बड़ा कारण जो है काले होट का है वहाँ स्मोकिंग हम लोग के क्लिनिक मरीज आते हैं हम लोग उनकी होट और आखें देखके पैचान लेते हैं कि बिमारिया कारण हो सकती है पाच्वा आपका अत्यरिक कास्मेटिक्स का उप्योग कारण है तो इस तरह तमाम कारण है जो आपको होट को गुलाबी से जो कि बच्पन में आप लोग हम लोग सब लोग गुलाबी होट लेके कुद्रत हमें उपर वाला भगवान हमको उतारत है धर्थी पर और हम लोग अपने होटों को काला करते हैं यह आपकी जानकारी के लिए प्रोग्राइम है अपने आपको एक्सपरिमेंट ना करें किसी डॉक्टर से पूछ के ही दवा लें क्योंकि एड देखके बजार से कॉस्मेटिक लेना और कोई वीडियो देखके डॉक्टर के बीना बजार से दवा लेने में बहुत फरक होता है डॉक्टरी एक बहुत संजीत्गी का पेशा होता है इसको आप मक्हौल या यूटूब पे नारा ये केवल एक प्रियास है कि हम आपको इससे रूबरू कराएं कि होमियोपैथी में इसकी कि दवाएं आप किसी कोस्मेट्रोडा यस्ट के पास जाके डॉक्टर के पास जाके इसके विशह में लगैभ ले सकती है चलते हैं आपको बताते हैं काले होटों को गुलाबी करने की 10 कारगरहोमियोपैथी thus काचर कर सकत All थी नंबर एक दवा है कार्बो एनिमेलिस कार्बो एनिमेलिस 30 पावर में यदि आप दो दो बून लेती हैं दिन में तीन बार आप देखेंगी कि आपके काले होंट घुलाबी हो गए यहां हर सिम्टम पे काम करती है सिवाए स्मोकिंग छोड़के यानि कि कोई भी स्थिति में आपके होंट काले हो रहे हो अगर आप कार्बो एनिमेलिस 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार ले लेती हैं तो आपके होंट गुलाबी हो जाएंगे दूसरी स्थिति आती है आपने बर्थ कंट्रोल पिल्स का बहुत सेवन करा है और आपके होट काले हो गएं या एक बर्थ कंट्रोल पिल्स का आप effect भी कह सकते हैं इसको दूर करने की Homeopathie में बहुत कारगर दवा है सीपिया अगर आप CPI 30-22 दिन में 3 बार लेती हैं तो आपके बर्थ कंट्रोल पिल्स से जो कहते हैं गर्ब निरोधक गोली खाने से जो आपके होट काले हुए हैं वहाँ वापस अपने फार्म पे गुलाबी लवट आएंगे और आप अपने को confident महिसूस करेंगे फिर एक स्थिती आती है जब आप में weakness बहुत है और आपके होट काले हो गए तो अगर weakness कमजोरी के कारण आपके होट काले हो रहे हैं आपको लग रहा है दिन भार आप दूप में काम करती हैं निकलती हैं कोई salesman, salesgirl हैं और आपके होट काले हो गए हैं तो उसको दूर करने की हुमियोपयटि में निश्यत रूप से दबा एसिटिक आसिड है आप एसिटिक एसे थाटी पावर पे दो दो गून तीर में तीन बार ले ले लें इससे आपके होंट भी काले हो जाएंगे आपकी कब जोरी भी दूर हो जाएगी और आपकी खुपसूर्ती में चार चांद ल तो अगर ऐसी स्थिती है कि आपके सीने में हमेशा जखड़न बनी रहती है नजला आपको बार-बार हो जाता है और आपके खोट काले हो गए तो अगर वो इस्थिती हो तो आप एंटिम टार्टेरिकम दो सव पावर की दो दो बून दिन में तीन बार ले सकती हैं सुबा देखेंगी कि आपकी जखड़न भी खतम हो गई आपके सीने का कंजेशन भी चला गया और आपके काले होट वापस कुद्रती रूप से गुलाबी हो गए फिर एक स्थिती आती है कि जिसमें आपके डिप्रेशन है आप पे तनाव बहुत है आप डिप्रेशन में आप खब दूर करने की होमियोपैथी में बहुत अच्छी दवा आरजेंटम नायटिकम है आप आरजेंटम नायटिकम 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार ले लें आप देखेंगी कि आपके होट गुलाबी हो गए आपका डिप्रेशन और डर जो डर होता है और घब्रहाट किसी भी काम को करने से पहले घब्रहाट वहाँ डिप्र सिम्टम आपका खत्म हो गया फिर एक स्थिती आती है कि आपका शरीर बिल्कुल ठंडा रहता है और आपके होट काले है अलब इतना ठंडा रहता है कि उसको बिल्कुल आदमी ठुए तो कहे और क्या जान भी है आपका एमफोरा 30 दो-दो बून दिन में तीन बार ले लें आप देखेंगे कि आपके शरीर में भी उर्जा आ गई जो आपका वाइटल फोर्स खतम हो गया वहाँ भी पूरी तरह वापस आ गया आप उर्जावान हो गई और आपके काले हुए होट प्राकरतिक रूप से गुलाबी हो गए और आप समाज में बेतर कॉन्फिटेंस से मूफ कर सकी एक बहुत कॉमन इस्टिती और हम अपने क्लीनिक पर देखते हैं कि मरीज पानी बहुत कम पीता है उसको प्यास नहीं लगती है तो अगर मरीज पानी बहुत कम पी रहा है और उसके पैरों में एठ प्रहन और क्रैंस भी खतम हो जाएंगे उसका पानी पीने की इच्छा भी जाग्रित हो जाएगी और उसके काले हुए होट पुना गुलाबी हो जाएंगे क्योंकि मैं आपको बताओं कि क्यूप्रम में ठुम्यों पैती में तांबे से बनी दवा होती है क्यूप्रम इस कौपर तो तांबे से बनी दवा है और तांबे की एक बड़ी खुबसूरती होती है तांबा सात रंगों को फेकता है तो आप दो काम शुरू कर सकती है एक त 30-30 सात में आप ताम्बे के ज Rouge और सबए के गिलास में पानी पी राथ में आप नवा जग में 2 लीटर पानी भरके रखते हैं और सूबा वह पानी ताम्बे के गिलास में डालके तब वहान पानी पी देंगे कि आंप देखेंगे कि 74 पानि पज़ इसके काले होंट है और उसका पेट कभी नहीं सही रहता हमेशा जलन हुआ करती है अगर यहाँ एस्थिती आपने हो कि आपको हाइपर एसीडिटी के साथ आपके होंट काले हो तो इसको दूर करने की होंगे पैथी में बहुत कारगरदवा नक्सवामिका है आप नक्सवामिक आपका पेट भी सही हो गया आपकी हाइपर एसीडिटी भी खतम हो गई और आप एक स्वस्त और बेहतर जीवन जीने की ओर अगरसित हो गई अब बात चल रही है काले होट की तो काले होट के साथ दो पल हम लोग नीले होट की भी बात कर लेते हैं अगर आपको अपने करने साथी में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है लिकैसिस आप लिकैसिस वानीयम की तीन खुराग 55 मिनिट के फासले पर वीकली ले सकती हैं जब आपकी होटो में ब्लैक टिंट के साथ थुड़ा ब्लू टिंट भी हो तो आप लेकैसिस 30 ले ले लें और आप अप अपने होटों को वापस गुलावी देखने के लिए तैयार हो जाएं यहां साथियों कुछ दवाएं थी आपके लिए हमाई तरफ से काले होटों को गुलावी करने के विशय में मैं फिर कहे दूं कोई भी दवा बिना किसी को सल्ची किसक से पूछे मत लीजिएगा क्योंकि जो चीज फायदा करती है उसके साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं लेकिन मैं आपको हमियो पैठी के करीब लाना चाहता था यह जो आपकी मेहनत का पैसा है जिसको कि आप 12-1200 रु पैंगा ब्रांड माना जाता था उसकी 80-70 रुपए में लिपिष्टिक आ जाती थी आज 1500 रुपए में ने पेंट आ रहा है तो आप पैंट से मैं आपको खर्चे से बचाना चाहता हूं इसलिए मैंने आपको यह दवाएं बताई हैं आप इनको एक बार किसी कुछा कुसल इस वीडियो को शेर जरूर करिएगा अपने चैनल को सब्स्राइब करिएगा और शेर करिएगा और बेल नोटिफिकेशन बटन को दबा के सबसे पहले हमारा नया से नया वीडियो पाती रहिएगा आपका हमारे साथ इती देर इस कार्टरब में जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत आभाद, बहुत बहुत साथ हुआत, बहुत बहुत रन्यवाद बहुत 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 रादरिल को आभाद